हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। सीयूईटी के एग्जाम में लगातार देरी के कारण आप लोगों का रिजल्ट भी अब बहुत डिले हो चुका है। जी हाँ, 21 मई से ये हमारा सफर स्टार्ट हुआ था। 21 मई के बाद आज हो गई है 12 जून और 17 जून तक आप लोगों के सीयूईटी के एग्जाम होने वाले हैं। 17 जून, समझ सकते हैं आप कि पूरा एक महीना आप लोगों के सीयूईटी के एग्जाम चल रहे हैं। पहले बोला गया था कि 15 से 20 दिन में हम निपटा देंगे, अब आप लोगों का एक महीना एग्जाम जो है जा रहा है। फेज सिक्स के बारे में बात करें तो फेज सिक्स आप लोगों का 17 जून को एंड हो रहा है और अभी कोई भरोसा नहीं है, हो सकता है कि इससे भी ज्यादा ये डेट जो है एक्सटेंड हो जाए। अगर बात करें रिसोर्सेज के बारे में तो ये बोला गया था कि 20 ऑफ जून को आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा सीयूईटी का, लेकिन आप लोगों का जो, अ, फेज सिक्स है जिसकी वजह से डिले हुआ है एग्जाम के अंदर, 17 जून को तो एग्जाम ही ओवर हो रहे हैं, तो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई के अंदर आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर करा जाएगा। अगर, अगर आप लोगों का जो है पूरा शेड्यूल ठीक से ओवर हो जाता है 17 तारीख को, अगर इससे भी ज़्यादा एग्जाम्स जो है डिले होते हैं तो आप लोगों का रिजल्ट इससे भी ज़्यादा लेट हो जाएगा। रिजल्ट लेट आने का मतलब है काउंसलिंग प्रोसेस के अंदर डिले, काउंसलिंग प्रोसेस के अंदर डिले होने की वजह से आप लोगों का सेशन भी लेट हो जाता है और इसके चलते बहुत सारे स्टूडेंट इधर उधर एडमिशन ले लेते हैं। कई सारे स्टूडेंट जो है प्राइवेट कॉलेजेस के जो है प्रेशर में आ जाते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि भाई आप लोगों का ये जो डिले हो रहा है प्रोसेस, आप इससे डिस्टर्ब मत होइए, just focus on your counselling जो भी अभी आने वाली है कुछ टाइम के अंदर, और सभी काउंसलिंग को आपको अच्छे से अटेंड करना है। सी एस एस का पोर्टल हो, चाहे जे एन यू का पोर्टल हो, चाहे बी एच यू का पोर्टल हो, आपको सब में पार्टिसिपेट करना है। तो थोड़ा बहुत डिले तो है, परेशानी भी है, समझ सकता हूँ। आपका क्या विचार है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye, take care, thank you so much.